अजीर दुल्बा, आज की हमारी वीडियो चौथी जमात के रिए हैं, आज हम एक मजमून लिखेंगे, उन्दुन कहा जाता हैं, और इंग्लिष में इसे कहते हैं, इंदि में दिबंध कहते हैं, ऐसे और दिबंध हैं आपनी काफी लिखेंगे, और मजमून बीस्टे बहर ल हमारी आजादी आप जानते हैं कि हम 15 गास 1947 से पहले व्यदू को उलाम थे हमारा मुल्क और 15 गास 1947 को हमारे जो रहनुमा हैं उन्होंने हमारे मुल्क को आजाद कर आया हमारी अपनी हुकूमत हैbas आजब करते हैं कि इस थहां को जमोरियत कर जाता है वैरा liquidity मुल्क की क्या है सबसे पहला जुम्ला इस मजमून का इसमें आप फिर दना प्लैंक्स के अंदाद में आप इस ऐसे को लुखेंगे मैंने हर लाइन में हर जुम्ले में एक लफ्स छोड़ दिया है आप उस लफ्स को लिखिए और प्रजुम्ला को कमल कर लिए आसान है बहुत मुश्कि जिसमें हमारा मुन को अलाद हो था आपको पता होगा पता होना भी चाहिए कौंसा संता हो उससे पहले हम अंग्रेदों के गुलाव की अंग्रेद हमारे उपर मतमाने तरीके से हुकूमत यहां पर क्या लफ्स आएगा आप निदिजेगा यह से पहले हमारा 14 जुम्ला है व यह से पहले अंग्रेज इंदुस्तानियों पर बहुत क्या करते थे अत्यचार कहा जाता इसे इंदि में उर्दु में आप क्या लिखेंगी यहां पर सूच्छा लिखिए गई आपका आपको अफुद मितना ही आपकी नफ्स हमारे रहनमाओं से हमारे रहनमाओं में गை नफ押 द ही सबसे क्या दे आगे दे पीशे कि लिख देए अपनि यहां पर अगराश्य वुल्क में हमारी अपनी हारे अपनी अपनी आक्रियोष छम्र कहा थे है? जो वाडूर बनाते हैं और रुकुमत करते हैं नहीं पॉजिस्या बनाते हैं कहां पर में जायाते हैं फिर दिश्ट को हम चुनकर रहीते हैं वोट के दरीये से यहालिक देगा उस लबस को आफिर दिम्रा आजाजी के साथ हमारी कुछ जिम्मेदारियां ऐसे पहले जी भी जिम्मेदारियां भी हैं तो इस तरह से आपको ये ऐसे मजमून मुकंबल हो गया अब अगले वीडियो में आपसे मला बात होगी अपनी कॉपी में इस मजमून को बहुत साफ साफ अच्छे बिस्तरी के से लिख लिए और डेक्स भी लिख लिए अपनी कॉप में मुकंबल कर लिए एक डेट देती जाएगी आपको जब आपको पनी कॉपियां स्कूल में जमा कराने हैं चेक करने के लिए शुक्रिया